नमस्कार, मैं रिशु कुमार आप सभी का ShikshaShree में स्वागत करता हूं। तो चलिए बिना देरी के gk Super 30 के क्लास को स्टार्ट करते हैं, जिसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट gk के टॉप 30 क्वेश्चंस को 10 मिनट में पूरा किया जाता है। ये 30 क्वेश्चंस आपके सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जैसे कि UPSC, NTPC, group D, SSC, सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। और एक और सूचना कि आप लोग Facebook, Instagram और Telegram से जुड़ जाएं, वहाँ भी एग्ज़ाम से रिलेटेड करंट अफेयर्स के सेक्शन को कराया जाता है, क्विज, इन सारे क्वेश्चंस को वहाँ पर पोस्ट किया जाता है, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो आप लोग सारे जगह जुड़ जाएं। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं।
आज का पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? ऑप्शन है हैदर अली, डुप्लेक्स, नंदराज या फिर टीपू सुल्तान। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, टीपू सुल्तान के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ विश्वासघात करने वाले दो व्यक्ति कौन थे? ऑप्शन है Mir Jafar and Champat Rai, Mir Jafar and Rai Rai, Mir Jafar and Amir Chand या फिर नन ऑफ the above. इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, मीर जाफर तथा राय दुर्लभ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रथम भारतीय राज्य कौन सा था जिसने लॉर्ड वेलेस्ली की सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन है सूरत, हैदराबाद, मैसूर या फिर अवध। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी, हैदराबाद ने। अगला क्वेश्चन है, बेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने किसकी शक्ति को कुचल डाला? ऑप्शन है फ्रेंच, डच, पोर्तुगीज या फिर Denmark. The correct answer is Dutch. अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान अपनाया गया था, Indian constitution was adopted. Option है 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1949 को, 26 नवंबर 1949 को या फिर 31 दिसंबर 1949 को। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी, 26 नवंबर 1949 को और लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश आधुनिक लोकतंत्र की स्थापना करने वाला पहला देश था? ऑप्शन है फ्रांस, इंग्लैंड, अमेरिका या फिर इंडिया। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी, अमेरिका होगा।
अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश पंजाब में कौन सी राजस्व व्यवस्था स्थापित की गई? What revenue system was establish in British Punjab? Option है रैयतवाड़ी, जमींदारी, मिरासदारी या फिर महलवाड़ी। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, महलवाड़ी सिस्टम। रैयतवाड़ी कहाँ पर लागू किया गया था? कमेंट सेक्शन में आप लोग बताएं। इसको हमने पिछले daily gk क्लास वाले में कवर किया था। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा ने राष्ट्रगान कब अपनाया? When did the Constituent Assembly adopt the national anthem? Option है 25 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950 या फिर 29 जनवरी 1950। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी होगा, 24 जनवरी 1950 को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा लाई गई भू राजस्व नीति से संबंध रखता है? ऑप्शन है Pitt's India Act, Mahalwari settlement, regulating act या फिर सब्सिडियरी ट्रीटी। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी, महलवाड़ी सेटलमेंट। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? ऑप्शन है राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? ऑप्शन है कालीबंगा, रोपर, बनावली या फिर लोथल। इसका जो सही उत्तर होगा वो लोथल होगा, गुजरात में लोथल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? ऑप्शन है एग्रीकल्चर यानी कि कृषि, एनिमल हस्बेंड्री पशुपालन, शिक्षा एजुकेशन या फिर व्यवसाय बिजनेस। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, पशुपालन एनिमल हस्बेंड्री आर्यों का मुख्य व्यवसाय था। अगला क्वेश्चन है, आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? ऑप्शन है रामायण, महाभारत, गीता या फिर भागवत पुराण। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, रामायण को। अगला क्वेश्चन है, पाचन प्रक्रम में किससे सहायता मिलती है? ऑप्शन है एंजाइम, हार्मोन, मिनरल्स या फिर विटामिन। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, एंजाइम से। अगला क्वेश्चन है, आँख के रोगों में निकट दृष्टि को कहते हैं। ऑप्शन है कोमा, हाइपरमेट्रोपिया, मायोपिया या फिर एस्टिग्मेटिज्म। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी होगा, मायोपिया। यहाँ पर क्वेश्चन में मिस्टेक्स हो गया है, मायोपिया यहाँ पर क्वेश्चन में ही डल गया है, यहाँ पर होगा शॉर्ट साइटेडनेस।
We apologise for that, क्षमा चाहेंगे इसके लिए। अगला क्वेश्चन है, मधुमक्खी पालन को कहते हैं। ऑप्शन है सेरिकल्चर, एपीकल्चर, एस्कल्चर या फिर एग्रीकल्चर। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, एपीकल्चर कहते हैं। अगला है, ईसीजी किसकी गतिविधि को दर्शाता है? ऑप्शन है ब्रेन, हार्ट, प्लूरल या फिर kidney. The correct answer is heart, हृदय का। अगला क्वेश्चन है, मानव के शरीर का सामान्य तापमान या ताप होता है। ऑप्शन है छियानवे पॉइंट चार डिग्री फ़ारेनहाइट, संतानवे पॉइंट चार डिग्री फ़ारेनहाइट, अंठानवे पॉइंट चार डिग्री फ़ारेनहाइट या फिर निन्यानवे पॉइंट चार degree Fahrenheit. The correct answer is 98.4 degree Fahrenheit, अंठानवे पॉइंट चार डिग्री फ़ारेनहाइट। अगला क्वेश्चन है, टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है वाइट सीमेंट का, वाइट लेड का, जिंक ऑक्साइड का या फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस का। इसका सही उत्तर होगा प्लास्टर ऑफ पेरिस। अगला क्वेश्चन है, शुष्क सेल का एनोड किससे बनना होता है? The anode of a dry cell is made up of. Option है आयरन, कैडमियम, जिंक यानी कि जस्ता या फिर लीड, सीसा। इसका जो सही उत्तर होगा वो जिंक होगा, जस्ता से बनता है। अगला क्वेश्चन है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आगरा, लखनऊ, पटना या फिर इलाहाबाद। इसका सही उत्तर होगा लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोती मस्जिद निम्न में से किस नगर में स्थित है? ऑप्शन है आगरा, जयपुर, लाहौर या फिर Ahmedabad. The correct answer is Agra. Next है, निम्नलिखित में से कौन सा एक फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है? ऑप्शन है पंचमहल, यहाँ पर नहीं है बताना है, मोती मस्जिद, सलीम चिश्तीज टॉम्ब यानी कि सलीम चिश्ती का मकबरा या फिर मारियम पैलेस। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, मोती मस्जिद फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है। अगला है, भारत आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? ऑप्शन है ब्रिटिश, डच, फ्रेंच या फिर पोर्तुगीज। इसका सही उत्तर होगा पोर्तुगीज, पहले यूरोपियन थे। अगला है, भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? ऑप्शन है बाबर, हुमायूं, अकबर या फिर जहांगीर। इसका सही उत्तर होगा बाबर। अगला क्वेश्चन है, अकबर के समय मुगल साम्राज्य की पश्चिमोत्तर सीमा क्या थी? ऑप्शन है पंजाब, हिंदूकुश, काबुल या फिर सिंध। इसका सही उत्तर होगा हिंदूकुश।
अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में किया गया महाभारत का फारसी अनुवाद किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है रिखा, रिसाला ए हक नामा, राजमनामा या फिर सफ़ीनत उल औलिया। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी होगा, रजमनामा। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा? ऑप्शन है चार बार, एक बार, तीन बार या फिर दो बार। करेक्ट आंसर है दो बार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने जजिया समाप्त किया था? ऑप्शन है औरंगजेब, बलबन, अकबर या फिर जहांगीर। इसका सही उत्तर होगा अकबर ने जजिया नामक टैक्स को ख़त्म कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल के अंदर के उद्यान को के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है मुगल गार्डन के रूप में, ताज गार्डन, ताजमहल गार्डन या फिर पैलेस गार्डन। इसका सही उत्तर होगा मुगल गार्डन के रूप में जाना जाता है। इस तरीके से आज का 10 मिनट में 30 क्वेश्चंस यहीं पर कंप्लीट होता है। ये gk ke questions डेली बेसिस पर होती हैं, जो कि आपके एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। बहुत सारे क्वेश्चंस इन gk questions में से पूछे जाते हैं, तो आप लोग इसे डेली बेसिस पे देखा करें। डेडिकेटेड प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, वहाँ से आप लोग अगर पीछे के क्लास को नहीं देखें तो पूरा देखें। pdf के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाएं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।